मिटिंग हॉल से निगते ही लोगों की टाई ही जाती है बाद उपर चड़ जाती है और अगर किसी ने देख लिया तो ऐसे छुटके घर पहुंचते हैं वाई सब टाई लगाए हुए लोग जो नहीं नहीं होते हैं निकों मार्केटिंग नहीं इनको शरम आती है टाई लगाने में कैसी शरम सोचके देखिये साथ क्योंकि अपने बिजनस को बड़ा बिजनस मानते नहीं है या अपने बिजनस को छोटा मानते हैं इनको खराब लगता है कि कई किसी ने रवाइक शेक टाई में देख लिया तो बेज़ती खराब हजाएग और गमचे में देख लिया तो बेज़ती खराब नहीं होगी तीशाइट में बेज़ती खराब नहीं होगी लेकिन टाई लिनागे में कुछ शरम आती है तो एक बात बोलते हैं सबसे बड़ा रोग क्या कहींगे लोग और जिसने की शरम उसके भूटे करांगी अडोसी क्य क्या सोचेंगे पतों क्या सोचेंगे एसी में सारी जिंदरी लिकाल दे जो अगर अगर अडोसी क्या सोचेगा उप्य you awa ना मैं सोचने तो सोचेगा भाई एक विट्टी सार जिंदगी भर यही सोचता रहा अडोसी-पडोसी क्या सोचेगा साथ साल ना हो गया आगरी वक्त पे डैध मैट पर पड़ा हुआ है और तब जाके उसको यह अहसास हुआ कि मैं सारी जिंदों क्यों कि नी कर पाया यह सोचके कि अडोसी क्या सोचेगा अज दरने वाली हालत है अब रेलाइट रहा हुआ है ऑडोसी-पडोसी तो मेरे बारे वेً सोचेगा मैं अहीं सोच रहा था कि अडोसी पडोसी क्या सोचेगा सर इतने बड़े अगर हमने काम किये होते कि अडोसी पडोसी हमारे बारे में सोचे तो फिर बाती क्या थी आप कुछ ऐसा कीजिए ना कि अडोसी पडोसी सोचे आपके बारे में आइ मैरे को सबसाएगा करता ही कै और वशी पड़ो से दूर०ूλ तक लोग सोचते離शा है आप ऐसा क्या कर रहा है जो लोग आपके बारे में सोचे लोगों के कहने से लोग अपनी फैसले बदल लेते हैं दुनिया की परवाय करके अम अपनी फैस्नों को बदल लेते हैं ऐसा होता है भी नहीं होता पहली स्टेज इस्टेज ऑफ रिजेक्शन नो जब हमें सुनने को मिलती है लेकिन हमको क्या सिखाया गया नो का मतलब नेक्स्ट बन नो का मतलब अगला इस बिजनस में ध्यान लटना एक बात दोश्तो आपको हा मिलेगी लोगों से इसकी गैरिंटी नहीं है लेकिन ना मिलेगी ये बात गैरिंटीड है कि सड़क पे निकलोगे रैंट लेगी गरिंटिया कि सड़क पे चलना छोड़ दोगे कि कोई भी व्यापार करोगे कोई भी बिजनस करोगे सेल का जब जब काम करोगे नो तो मिलेगी दस के दस लोग तो साथ नहीं आएंगे अब आप अपने आप से पूछे जो मैंने अपने सपने देखे हैं उसमें कहीं ये लिखा है कि अड़ोसी पड़ोसी साथ देगा तब ही अमीर बनूँगी कहीं दिखा है क्या कोई कंडिशन लगाई है क्या तो मेरे अपलाइट एक बाग बोली थी सुभाण चुछी डोंट अपलाई एनी कंडिशन ऑन यूर द्रीम्स कि अगर ये साथ देगा तब पूरे होंगे अगर ये प्रोड़क ले लेगा तब पूरे होंगे अगर सारी सिचुएशन मेरे अनुपूल हो जाएंगी तब पूरे होंगे अगर बारिश नहीं पड़े गी तब सब उने पूरे होंगे अगर हर कोई मेरी बात सुनेगा तब पूरे होंगे हर कोई पोजिटिव मिलेगा तब पूरे होंगे सब कंडिशन मतलगाईए डोंट अप्लाइ कंडिशन अगर मगर ये मतलगाईए कि अगर ऐसा होगा तब सक्सथुल होगा अगर ऐसा होजाएगा तब सक्सुल होगा डोंट अप्लाइ कंडिशन्स on your dream रादर देन अप्लाइ यॉरसल्फ to any condition to achieve your dream अपने आपको हर situation में लगाने को त्यार हो जाओ कि सपने हर किसी के पूरे नहीं होते दो अगर हर किसी के पूरे होते तो बाती क्या थी कुछ लोग होते हैं जो सपन होते हैं मैंने बिजनस को शुरू करना शुरू किया न उस तो पहली stage में तो लोग बड़ी भूपटांग सवाल करते थे क्यों शुरूआत के 90 दूमें लोग give up कर जाते हैं कि ऐसे ऐसे भयानत खतरमाख सवाल उनको face करने को मिलते हैं इसके लिए वो ready भी होते हैं जैसे कि मेरे को कई लोग बोलते थे हमारे भी भाहिया ने किया था ऐसा ही कुछ हमारे भी मामा ने किया था चाज़ा ने किया था उन्हों ने विविया था उनको कुछ नहीं हुआ सुनने को मिलते हैं नहीं मेरा ऐसे दुरू से सवाल है कि भाहिसरो गया मेरे किसी जानकार ने साधी की और उसका तलाब हो गया तो क्या मेरे को साधी नहीं करनी चाहिए आप बताइए करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए कोई इंसान सगत पे गया उसका एक्सिडेंट हो गया तो क्या मेरे को सगत पे चलना छोड़ देना चाहिए आप खुद सोचिए ना कोई इंसान इंजिनरिंग कर रहा है उसमें फेल हो गया तो क्या मुझे भी इंजिंरिंग बीच में से छोड़ देना चाहिए अगर मुझे सपल होना है तो मुझे विफन लोगों को देखना चाहिए कि सफन लोगों को देड़ना चाहिए, लेकिन हम अकसर ऐसे लोगों की कहानियों से प्रेरित हो जाते हैं, जो इसको करके विफल हो गए, लेकिन आपके सामने सफन लोगों की भी कहानी होती है, आप उनको देखके इसपायर भी हो सकते हैं, आप जिंदगी में जिसको देखते वैसे बनते हैं आप विफल लोगों को देखोंगे आप विफल हो जाओगे आप सफल लोगों से प्रेरे थे नहीं हुआ लोग बोलते थे शुरुआत में जब मैं इस बिजनस को कर रहा था कि इस बिजनस के अंदर तो जो उपर वाले लोग होते हैं वही पैसा कमाते हैं बोल वाले पैसा कमाते हैं, ये तो लखी हैं, रहमतुल्ला सर्थ से दस साल पहले उपर जुड़ गए, ये तो किस्मत वाले थे, और डी में चलते हैं, गई रिष्टेदार मेरे पास आते तो मुझे बस समझाते थे, कि तुमारी अपनाई तो लखी है, तो उपर जुड़ गए, ऐसे महा nagative लोग मुझे मिलते थे, और जोब गई ऐसे लोगों से मिलने के बाद कई लोग फुड नेगटिव हो जाते हैं, अब मेरा स्वाल अगर आप ये बार जानते हैं कि उपर वाला पैसा कमाते हैं तो आप क्यों नहीं उपर आ जाते हैं कोई आपको रोक रहा है उपरा मेंसे दूसरा सवाल आप उनसे पूछें और मैं आपसे पूछता हूं कि ये जो उपर वाले हैं तो पैसा कमाते हैं ये पहले दिन ही उपर जाते हैं रहमत तुल्लास जो आज ओडी में चबते हैं यह क्या पहले दिन ही आपके ऊपर आगे थे आपने अपने अपनी नेट्वर मार्केटिंग जर्मी 2010 में शुरू की होगी और वो 2012 में आपके ऊपर आगे ऐसा हुआ जी नहीं उन्होंने भी 5% level से रेस्टीच की शुरुवात की थी उन्होंने भी नीचे से भी शुरुवात की थी लोग अक्सर उनको लखी बहुत देते किस्मत वाला भुल देते कि उन्होंने तो ऊपर हैं इसलिए कमाते हैं सरेक्टिन नीचे था और वह किसे कि दो हजार मौ बाइस फर्वरी को शुरू किया था आज से लगव 14 साल पहले यहां पर क्या नाम है बिटा आपका कि खोड़ा से तेज बोलो मिलन डास क्या हो रहे आपके 21 तो जब यह 21 के हैं मतलब आज से 14 साल पहले यह 6-7 साल के रहे होंगे यह 6-7 साल का बच्चा होता है LKG nursery UKG में होता है yes or no? तो मिलन डास जब UKG में थे तब हम कॉलिज के बाद घर जाके अपने कपड़े धुलने के बाद लोगों को मिटिंग दिखाने जाते थे जब मिलन डास nursery में पढ़ाई करते थे इनको नाग भी कुछ साथ करनी नहीं आती थी तो हम लोगों के doubt साथ कर रहे होते थे yes or no? हम भी आराम वाली जिन्दगी घरवाले पैसे देते थे part-time basis पे मिलती थी सब चीजे हम भी बैठ के मझे लेके पढ़ाई करते रहते PhD करते MBA करते MDPS करते फिर इक दिन नौपरी कर लेते कहीं जाके उस दिन रह्मत अल्ला सर ने जो लोग जिनको अगों दोते हैं उपर वाले पैसा कमाते हैं जब सब लोग मज़ेवाली जिन्दगी जी रहते हम वितार टिकेट ट्रेवल करते थे एक साल ऐसा था खाना ने खाया दिन के अदर सिर्फ सुबा और रात को खाना खाते थे गुकि पैसे नी होते थे, तो उस पैसे को बचाद़ करें घूपर बाले तो पैसा कम आते हैं आपकोई नहीं पता है ये शुरूर किसी इने साल की फारत की जाते हैं how much effort they have put in it to reach here nobody is stopping you कोई नहीं रोग रहा आपको या यह उपर वाले यह जाते हैं कि आप आप सिर्ट इनसे भी जादा कमाओ या सौर्ण आप हमसे भी जादा कमाएं हमसे भी जादा सफल बने और कई लोगों को दिकत किस बाद में है कि हमारे कर्मे से इनका फाइदा हो जाएगा मिडल क्लास सोच भेटिया सोच क्या कि हमारे कर्मे से इनका फाइदा ना हो जाए काम तुम कर तुम फाइदा नका होता है तो अगर ऐसी सोच किसी की है तो मेरी बात ध्यान से सुनना आज आप सुबह के हम आपधर आएगो आटो रिक्षण से आएगोगे वापस गर पैदल जानो पकीजी आपकी वज़ीत को मिदे बाचा हो जाएगए देशिटा आपकी वेजये सेी आपकी व्यक्षा पाइडा हो जाएगा कि नभी आठे कंपनी, क्योंकि वुजवा पफाईदा हो जाएगा, नॅहम स्कुछ नहीं डालना शब्जिएं हो जाएगाorigघ्व बाल लिजे कहें, क्योंकि नाहीं का फाईदा हो जाएगा आखकी वज़ें से पहिनना छोड़ दो कि तुम कपड़ा खरी दोगे तो दुकान वाले का फायदा हो जाएगा छोड़ दो सब कुछ काम करना कि तुम्हारे कुछ करने से किसी का फायदा तो होगा और कितनी घटिया सोच है तुमारी कि अगर मेरे कुछ करने से किसी का फायदा हो रहा है तो शुक्र गुजार हो जाओ तुमार के कि तुमारे कुछ करने से किसी का फायदा हो रहा है शुक्र गुजार हो तुमार के बड़ा कीओ बना किभी हम सबको फायदा कुछा रहा है तो वो व्यक्ति जो दूसरे लोगों को फायदा पहुचाने के बारे में सोचता है उसको उपर आला है इतना फायदा पुचाता है कि उसमे कभी सोचावे नहीं होता यह स्वार नू? अब कभी कोई बात बोले कि तुम्हारे करने से फायदा हो रहा है उसको बोलते ना फायदा है नुक्साम तो नहीं हो रहा है अच्छी बात है ना, I'm proud of that यह स्वार नू? तो ऐसे ऐसे प्रदत्ती के लोग मिलते थे तो ऐसे ऐसी बाते करते थे वाई समय कि उपर वाले पैसा कमाते हैं और यह सब बाते करते हैं तो नहीं कमाएं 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 तो नहीं ऐसे सोल्स से बचने के लिए ज़रूरी है ऐसे events को attend करना, education लेना लगातार, ऐसे events में आईए, मैं जाता था, अपने दीन को भी ऐसे events में लेके आए, उससे क्या होगा, उनके मन के सवाल खतम होगे, उनके मन के doubt खतम होगे, वा जो टाइटनिक में छोटा सा भी छेद था ना ज़रूरी हैं, और वो कहां होते हैं, events में आपके, जैसे कि अभी आपके बुरे हैं, हो रही है ना धुलाई, है ना, high-west से, तो वही धुलाई बहुत ज़रूरी है दोस्तों, शुरुआत में ने बातों से negative क्यों नहीं हुआ, क्योंकि मैं लगातार meeting में जाता था, मैं events का अपराट बनता रहता था, तो मुझे rejection से फरक नहीं पड़ा, कि मुझे हिम्मत देने वाली मेरी applying मेरे साथ होती, पैसे तो नहीं आते थे शुरू में, लेकिन knowledge आती थी, events, income तो नहीं आ रही थी शुरू में, लेकिन applying की तरफ से support ज़ूर आ रही थी मुझे, और वही मेरे पास एक ताकत थी, जिससे मुझे बता था, कि मुझे को कीमत दो चुहानी है, आगे अगे बढ़ना है, तो दोस्तों मैं आगे बढ़ता गया, और कुछी महीने बार, अच्छा जो लोग इसे stage पर give up कर देते हैं, इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है, fools, पहली stage जो लोग give up करते हैं, आप लिख सकते हो, रैकेट में देया, cold fools, किसी के मना करने से, किसी के कहने से, आप किसी काम को चोड़ दे रहें, जिस इनसान को व्यक्ति को उस काम की कोई चांदकारी नहीं है, तो आप जिंदगी में कोई भी काम नहीं करपाएंगे, क्योंकि कोई जो बहुत करने कोई रिक्ति ऐसा जरूर आएगा, जो उस काम में, जो भी आप शुरू करेंगे, विफल हो चुखा हो, और आप उसको देखेंगे, उस काम को भी शोड़ देगे, आप ने अपना एक कुकिन का शोव शुरू करा और एक मेडा माईं बोली हमने भी किया था, हमारा को बंद हो गया, आप उसको भी बंद कर देगे, आप उसको भी बंद कर देगे, तो कोई भी काम जब करने जाओगे, तो विफल लोगों की कहानियां आपको सुनने को पक्का मिने, किसी भी बंद कर देगे, तो हर जगा मिलेंगे, तो उन लोगों को देख के अगर हम सुनने को जाएंगे, तो पहला लेक्सन आपको मेलिए, रूबा में क्यों सफ़़वा कि मैंने कोई नहीं किया, मैंने पहली सेज़ पे, विफल नहीं मानी, तो कितने लोगों होते हैं सर मैं आपको बदाओ, पहला साल of network marketing is all about learning, पहला साल क्या होता है, सीखने का साल होता है, पहले साल कोई job भी लगती है, तो छे मैंने तो training होती है, आप ने network marketing आप से पहले कभी की ती, नहीं की, पहले